तो नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने mobile से ही Google form बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। तो जब आप गूगल खोलेंगे तो यहाँ पर आप किसी ना किसी मेल आईडी से लॉगिन तो कर, कर रहे होंगे। अगर लॉगिन नहीं किया है तो लॉगिन पूछेगा। तो अगर लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ पर आपको वो आईडी दिख जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड कोने में ये मेरा आईडी है। अब ये आईडी लॉगिन है तो इसी आईडी से नीचे और भी है, लेकिन इसी आईडी से ही अभी Google form बनेगा और Google form इसी आईडी के जो भी गूगल ड्राइव होगा उसी में मिलेगा। तो फॉर्म बनाने के लिए भी हम गूगल ड्राइव में ही चलते हैं। यहाँ पर जो बटन्स यहाँ पर है नाइन बटन्स, तो यहाँ से आप जब खोलेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा गूगल ड्राइव। ठीक है, गूगल ड्राइव में जैसे आप जाते हैं तो आपके सामने जिस तरह का इंटरफेस आएगा मैं दिखा देता हूँ। अगर ये पूछेगा आपसे तो यहाँ पर आपको chrome सिलेक्ट करना है, chrome से ओपन हो करना है, ठीक है, तभी आप कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये इंटरफेस आपके सामने आ गया। अब यहाँ पर आपको बनाना है Google form. उसके बाद मैं आज मैं बताता हूँ Google form बनाने के लिए बारे में बता देता हूँ। पिछले वीडियो में मैंने बताया Google form बनाने के बाद जो रिस्पॉन्सेस आते हैं उसमें वो कैसे आप देख सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं, एक्सेल फाइल में कैसे डाउनलोड कर सकते हो मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में। इस वीडियो में बता रहा हूँ Google form बनाते कैसे हैं mobile से, पीसी से किस कैसे बनाते हैं, तरीका यही है, फिर कभी बता दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे एक न्यू का टैब यहाँ पे दिख रहा है आपको, न्यू टैब दिख रहा है। न्यू टैब के अंदर आपको जाना है। जैसे आप न्यू टैब के अंदर जाएंगे यहाँ पर बहुत सारे चीज़ें आपको मिलेंगे, फाइल फोल्डर ये सब मिलेंगे। तो यहाँ से नीचे मोर ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, मोर ऑप्शन पे जाएंगे। मोर ऑप्शन पे जैसे जैसे ही आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा Google form, आपको मिलेगा Google form पहले ऑप्शन पे, यहाँ पर देख सकते हैं। सॉरी, थोड़ा स्क्रीन थोड़ा सा इधर उधर हो गया है तो हम फिर से चलते हैं, न्यू में चलते हैं। न्यू में चलने के बाद यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा मोर ऑप्शन। मोर ऑप्शन पर जैसे आप जाएंगे, मोर ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर साइड में आपको मिलेगा गूगल फॉर्म्स। तो Google form से आपको क्लिक करना है, ठीक। Google form में जब आप चलते हैं तो यहाँ पर आपके सामने एक इंटरफेस आएगा इस तरह का। तो यहाँ पर आप क्रिएट करेंगे Google form. कैसे क्रिएट करेंगे, अनटाइटल्ड जो है यहाँ पर आप लिख देंगे। जैसे आप किसी क्लास कराना चाहते हैं तो आप किसी क्लास का टेस्ट लेना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्लास लिख देते हैं हम, क्लास सेवन्थ लिख देते हैं, ठीक है, कॉमा लगा देते हैं और सब्जेक्ट में लिख देते हैं। सब्जेक्ट में हम यहाँ पर कुछ डाल देंगे सब्जेक्ट में। तो चलिए हम डालते हैं सब्जेक्ट में कंप्यूटर डाल देते हैं, ठीक, कंप्यूटर, और साथ में लिख देते हैं टेस्ट, ठीक है। और यहाँ पर लिखने के बाद यहाँ पर नीचे आएगा फॉर्म डिस्क्रिप्शन। फॉर्म डिस्क्रिप्शन में आप लिख दे लिख सकते हैं फुल मार्क्स कितना है और कैसे को जैसे क्वेश्चन आप देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। फुल मार्क्स मैं यहाँ पर दे देता हूँ फिफ्टी, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा पीछे आके दिखाते हैं कि ये है अनटाइटल्ड क्वेश्चन अभी है, ठीक है। यहाँ पर हमको क्वेश्चन देना है, ऑप्शन वन सिलेक्ट करना है। देखिए सिलेक्ट करने के बाद क्या आता है, ऑप्शन वन पे जैसे सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको नीचे दिया अनटाइटल्ड क्वेश्चन, तो क्वेश्चन आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्वेश्चन पहले सिलेक्ट करता हूँ, what is what is computer select कर देता हूँ, ठीक है। अभी मैं तीन या चार क्वेश्चन लेके चलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर राइट साइड में आप देख सकते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ठीक है। और यहाँ पर मल्टीपल चॉइस लेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन में आएगा वन टू थ्री फोर, आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जो टिक होगा सही होगा उसको टिक लगा सकते हैं। ये वाला थोड़ा लंबा वीडियो बनेगा इसलिए मल्टीपल चॉइस नहीं बता रहे, आज बता रहे हैं हम शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर, जिसमें शॉर्ट आंसर और पैराग्राफ, इन दोनों के बारे में बताते हैं। सबसे पहले शॉर्ट आंसर है, शॉर्ट आंसर पर जैसे हम क्लिक करते हैं यहाँ पर शॉर्ट आंसर टेक्स्ट में देखिए यहाँ पर लिखने की जगह बना दी है, ठीक है। ये हो गया। अब यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आप ध्यान से देखना, रिक्वायर्ड मतलब उस ऑप्शन को फिल किए बिना आप इस गूगल फॉर्म्स को आगे नहीं जा आगे नहीं जा सकते, इसलिए इस रिक्वायर्ड को करेंगे तो उसको फिल करना है, मतलब वहाँ पर स्टार लिखा आएगा, इसको फिल करना ही करना है, इसको स्किप नहीं कर सकते। तो अगर हम इस क्वेश्चन को करना चाहते हैं कि हाँ इसको आंसर आपको देना ही है तो इसको रिक्वायर्ड को ऑन कर देंगे, ठीक है। ये एक आपके सामने बन गया। अब ये क्वेश्चन बन गया। दूसरा क्वेश्चन बनाने के लिए आप जैसे इसको थोड़ा सा नीचे करेंगे तो यहाँ पर प्लस आइकॉन यहाँ पर आपको दिख जाएगा। प्लस प्लस आइकॉन पर आप क्लिक कीजिए और नया क्वेश्चन डालने के लिए यहाँ पर आ गया है क्वेश्चन नंबर टू, हम यहाँ पर डाल देते हैं व्हाट इज़ रैम, ठीक। हमने दो क्वेश्चन डाल दिया है, ठीक है। सेम टू सेम यहाँ पर मल्टीपल चॉइस ऑप्शन यहाँ पर जो है यहाँ से हम ले लेंगे शॉर्ट आंसर। चलो इस इसको शॉर्ट आंसर में ले लेते हैं। लॉन्ग आंसर देंगे तो दो दो पैराग्राफ आ जाता है, मतलब दो दो लाइन तीन तीन लाइन का आ जाता है, आप लिख सकते हैं। यहाँ पर इसको भी रिक्वायर कर देते हैं कि ये क्वेश्चन आपको लिखना ही लिखना है, आंसर देना ही देना है। फिर प्लस आइकन पर क्लिक करते हैं, फिर एक क्वेश्चन डालने के लिए हम डाल सकते हैं तीसरा क्वेश्चन। तो तीसरा क्वेश्चन हम डाल देते हैं व्हाट इज़ मेमोरी, ठीक है। अभी हम तीन क्वेश्चन लेके आगे चलते हैं, ठीक है। अच्छा, तो जितना भी क्वेश्चन आप डालना चाहो डाल सकते हैं। इसको मल्टीपल चॉइस बना सकते हैं, किसी को मल्टीपल चॉइस बना सकते हैं, ट्रू फॉल्स बना सकते हैं। आपको जैसा क्वेश्चन इस पेपर में बनता है वैसा क्वेश्चन आप यहाँ पे बना सकते हैं, ठीक है। तो मल्टीपल चॉइस में से हम यहाँ पर लिख देते हैं शॉर्ट आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आ गया। अब हम इस फॉर्म को आपको दिखाएंगे किस तरह से आंसर करते हैं, किस तरह से दिखता है। इसको भी रिक्वायर्ड कर देते हैं, ठीक है। रिक्वायर्ड इसे भी कर देते हैं, ओके। ये सिंपल प्रोसेस, इसमें आपको ज़्यादा तामझाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल प्रोसेस, तीन क्वेश्चन हमने बनाए हैं, ठीक है। बनाने के बाद आपको यहाँ पर सेंड का जो सिंबल दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करना है।
क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने इस तरह का सेंड विया ईमेल लिंक आएगा। तो हमें क्या करना है, अभी हमको कुछ भी ईमेल ईमेल नहीं करना है, हम चाहते हैं लिंक लेने के लिए सिर्फ। तो लिंक यहाँ पर आपको दिख जाएगा, लिंक, ये लिंक का सिंबल है। तो यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे इस फॉर्म का लिंक आपको नीचे यहाँ पर आ जाएगा। बहुत लंबा लिंक है, इस लिंक को आप छोटा करना चाहते हैं तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर short and link, short and URL है। तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक कर देंगे तो लिंक छोटा हो जाएगा, देख सकते हैं छोटा हो गया, सिलेक्ट हो गया। इसको हम यहाँ से कॉपी पे क्लिक करके कॉपी कर सकते हैं। तो लिंक कॉपी हो चुका है। अब इस लिंक को आप व्हाट्सएप के थ्रू, ईमेल के थ्रू कहीं पर भी भेज दीजिए और भेजने के बाद जैसे ही ओपन करेंगे और वो फॉर्म भर देंगे। तो चलिए इसको हम भेजते हैं और इसको ओपन करके भी दिखाते हैं कि कैसा दिखता है। तो दोस्तों अभी हम व्हाट्सएप पर आ गए और हम इसको भेज देते हैं। यहाँ पर लिंक कॉपी कर दिया और लिंक पेस्ट कर दिया, पेस्ट करके हमने सेंड कर दिया, ठीक है। अब दूसरे mobile में जब इसे ओपन करते हैं, चलिए इसी को ओपन करके दिखाते हैं किस तरह से फील होगा। अभी आप अपने स्टूडेंट को बताएंगे किस तरह से, क्योंकि स्टूडेंट को थोड़ा सा सिखाना भी पड़ेगा। तो फॉर्म पे क्लिक करते ही यहाँ पर गूगल chrome पूछेगा, गूगल chrome में आप क्लिक कर दीजिए। अब देखिए रिस्पॉन्स कैसे यहाँ पर दे सकते हैं उस फॉर्म का, और वहाँ पर रिस्पॉन्स जाके भी हम चेक करेंगे कि रिस्पॉन्स क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर अभी थोड़ी देर में खुलेगा, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, मैं वीडियो को मैं काटा नहीं हूँ, इसको रखा हूँ ऐसे ही। फिर से chrome पूछा है, chrome में चलते हैं और यहाँ पर अभी ये आ चुका है फुलफिल होके, फुल मार्क पचास। मैंने class seven subject computer test डाला है। What is computer, यहाँ पर स्टार जो है, स्टार का मतलब है कि इसको आपको लिखना है, इस, इसके बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते, सबमिट नहीं कर सकते। तो सपोज हम यहाँ पर आंसर कर देते हैं, आंसर हम लिख भी देते हैं कि कंप्यूटर इज़ एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ठीक है। ये आंसर हो गया। What is RAM, हम यहाँ पर लिख देते हैं रैंडम एक्सेस, ये गलत हो गया, रैंडम एक्सेस मेमोरी। थोड़ा सा बड़ा हो रहा है क्योंकि थोड़ा सीखना भी तो है। ये पहले हम जो काम के वो फॉर्म बनाने का काम जो था Google form उस टीचर का था, और ये काम स्टूडेंट का, और स्टूडेंट आंसर दे रहा है जैसे, ठीक है। तो भी लिख देते हैं memory is the part of CPU, ठीक है। अब ये आंसर किसने दे दिया, मान लो किसी बच्चे ने दे दिया और हम सबमिट कर दिया। जैसे सबमिट कर देगा यहाँ पर उसको लिख जाएगा। और यहाँ पर ये जो सबमिट अनदर रिस्पॉन्स जो आ रहा है, ठीक है, ये इस हमने ऑन रखा है कि रिस्पॉन्स एक नहीं दो तीन रिस्पॉन्स दे सकते, इसलिए ऑन रखा है। अगर उसको ऑफ कर देंगे तो यहाँ पर अनदर रिस्पॉन्स दे ही नहीं सकते, एक ही रिस्पॉन्स एक आईडी से होगा, ठीक है। अभी हमने रिस्पॉन्स कर दिया। अब हम चलेंगे गूगल उसी फॉर्म में और गूगल ड्राइव से चलेंगे और देखेंगे कि ये फॉर्म कहाँ पे जमा होता है, कैसे हम इसको एक्सेल फाइल में सेव कर सकते हैं।
तो दोस्तों वही जीमेल आईडी पे हम आ गए। अब यहाँ पर हम गूगल ड्राइव में चलेंगे और उसी Google form को ड्राइव से ही ओपन करके देखेंगे और ओपन करेंगे और उसके बाद उसको सेव भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर chrome सेलेक्ट करना है। chrome सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए आपके सामने यहाँ पर फॉर्म आ जाएगा, ड्राइव के अंदर सेव हो चुका है और यहाँ पर आपको दिख भी जाएगा। आप एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है, आप कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये फॉर्म यहाँ पर यही वाला होगा। ये देखिए अनटाइटल जो फॉर्म अनटाइटल लिखा है, अनटाइटल तो नहीं है, इस पर लिखा हुआ है, यही वाला है, पहले वाला ही है। तो इसको हम सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद इसको यहाँ पर टच करके रखेंगे तो एक गूगल डॉक्यूमेंट आएगा, गूगल डॉक आएगा ओपन करने के लिए। जैसे क्लिक करके रखेंगे तो ओपन विद, तो ओपन विद हमें क्या करना है, गूगल फॉर्म्स करना है। ये ये वाला स्टेप आपको करना ही है। जैसे Google form में टच करते हैं तो यहाँ पर फॉर्म, वही फॉर्म खुल के आ गया है। और यहाँ पर रिस्पॉन्सेस में जब आप जाते हैं तो रिस्पॉन्सेस में जब जाएंगे तो यहाँ पर टू रिस्पॉन्सेस यहाँ पर देख सकते हैं आप, ठीक है। देखिए यहाँ पर यहाँ पर सारे चीज़ें दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर ये खुल के भी आ गया, किसने ये आंसर दिया है, अभी हमने दिया था आंसर। तो यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट मेमोरी और यहाँ पर memory is part of CPU. तो यहाँ पर ये रिस्पांस यहाँ पर आ चुका है। अब इसको सेव कैसे करना है, यहाँ पर देख सकते हैं आप एक ग्रीन कलर का बटन यहाँ पर दिख रहा है आपको, ये एक्सेल का बटन है। यहाँ पर आप टच करेंगे तो यहाँ पर एक्सेल में, एक्सेल शीट में ये खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्रिएट करने को बोला तो हम क्रिएट कर लेते हैं। जैसे हमने क्रिएट क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पर एक्सेल शीट में ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। chrome ही सिलेक्ट करेंगे हमेशा, chrome में ये एक्सेल शीट को खोलता है, डॉक्यूमेंट शीट को खोलता है और पावर पॉइंट शीट को भी खोल देता है chrome. अब पीडीएफ को भी chrome खोलता है। तो chrome ब्राउज़र जब आप यूज़ करेंगे तो ये सबसे अच्छा है। तो यहाँ पर एक्सेल शीट, ये chrome का एक्सेल शीट है, ठीक है। यहाँ पर आपको ऐसे दिख जाएगा, ठीक। और अगर अगर इस आपको कुछ शीट ऐप के साथ यूज़ ऐप करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमें यूज़ ऐप ले लेना है, ठीक। तो इस तरह से आप इसको एक्सेल शीट के अंदर भी इसको सेव कर सकते हैं। अगले वीडियो बताएंगे कि एक्सेल शीट को mobile से करेंगे तो mobile से अभी नहीं पॉसिबल हो रहा है, ठीक है। और बाद में नहीं तो बता देंगे आपको कि किस तरह से आप इसे एक्सेल शीट में सेव करेंगे।